पिछली कक्षा में हमने मुकदमा पाठ पूरा पढ़ा है, पहला दृश्य और दूसरा दृश्य। अब हम आगे का भाग पढ़ेंगे जिसमें स्वाध्याय देखेंगे। उसके पहले हम देखते हैं आज का सुविचार। हार और जीत हमारी सोच पर निर्भर है। मान लिया तो हार और ठान लिया तो जीत। अर्थात हार और जीत ये सब हमारी सोच पर निर्भर होता है। जिस प्रकार का हम सोचते हैं हम उसी प्रकार का करते हैं या उसी प्रकार की घटना हम हमारे आसपास महसूस करते हैं। इसलिए हमेशा कहा जाता है कि सकारात्मक सोचो, पॉजिटिव सोचो। और मैंने कई बार आपको सकारात्मकता पर सुविचार भी बताया है कि हमेशा सोच को एक नई दिशा, नया दृष्टिकोण दो। सोच को सकारात्मकता देने से क्या होता है, हमारे विचारों में अच्छी बातें आती है, हमें एक नई प्रेरणा मिलती है और हम उसी के अनुसार जीवन में आगे बढ़ते हैं। इसलिए कहा है हार और जीत हमारी सोच पर निर्भर है। मान लिया तो हार है और ठान लिया तो जीत है। अगर हम कोई भी कार्य करने के लिए ठान लेते हैं, निर्णय ले लेते हैं कि यह कार्य संपूर्ण करना है हमें, तो हम ज़रूर उस कार्य को पूर्ण करते हैं। शब्द संसार आपको लिखना है। आपको उसके अलावा भी शब्दार्थ पीडीएफ फाइल में दिए जाएंगे, उसे भी आपको करना है। जो भी पीडीएफ फाइल में आपको होमवर्क दिया जाएगा वो भी आपको कॉपी में ज़रूर करना है। स्वयं बच्चों देख लिखो, कोशिश करो लिखने की कि किस प्रकार से हमें स्वयं को लिखना है। आप जब तक दिया हुआ गृह कार्य करोगे नहीं तब तक आप प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे, क्योंकि समझ में नहीं आ रहा है कि आपका अभ्यास कितने प्रतिशत हो रहा है। कई बार आपको कहा है कि आप लोग हमें व्यक्तिगत रूप से व्हाट्सएप के द्वारा भी आपका गृह कार्य या जो भी आपको दिया जा रहा है, जो भी आपको जहाँ पे किसी बात का संदेह हो आप पूछ सकते हो, बोल सकते हो, पर आप लोग ऐसा नहीं करते हो। गिने चुने कुछ बच्चे ही हैं जो व्यक्तिगत रूप से हमें प्रश्न करते हैं या मुझे पूछते हैं, पर मैं चाहती हूँ कि अधिक से अधिक बच्चे पूछे। जैसा भी हमें समय मिलेगा हम ज़रूर आपकी मदद करेंगे। तो दिया गया गृह कार्य ज़रूर करो, स्वयं अभिव्यक्ति लिखकर देखने का प्रयास ज़रूर करें। स्वाध्याय, सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए, कृति पूर्ण कीजिए। पानी की मनमानी, तो कहीं न बरसना कहीं बरसना। पानी यहाँ बरसता है जहाँ पेड़ हो जहाँ वन हो। यह क्या है? कृति युक्त एक अंक के लिए प्रश्न आता है, तो इस प्रकार से आपको लिखना है। उचित विकल्प चुनकर विधान पूर्ण कीजिए। हवा बदबूदार होने के कारण है कि हवा में कारखानों की गंदगी और गैसें होती है।
हवा पर आरोप लगाया गया था कि हवा में खुशबू नहीं होती है। तो यहाँ पे तीन विकल्प दिए हैं, तीन में से आपको सही विकल्प चुनकर लिखना है। उसके बाद कारण लिखिए, पानी अशुद्ध होने के कारण। चार आपको दिए गए हैं कि चार आपको यहाँ पे लिखना है, वैसे तो कई है पर उसमें से हमें चार लिखना है। लोग पहले की तरह पानी की रखवाली नहीं करते, पशुओं को जोहड़ में तैरने छोड़ देते हैं, गांव की गंदगी तालाब में छोड़ जाते हैं, कारखानों की गंदगी नदी के पानी में डाल देते हैं। इस प्रकार से लोग क्या करते हैं, पानी को गंदा करते हैं। अब जो चौथा प्रश्न है, ऐसे प्रश्न तैयार कीजिए जिनके उत्तर निम्न शब्द हो। अब ये जो दो शब्द दिए गए हैं, इन दो शब्द पर आपको उत्तर हो ये शब्द और आपको प्रश्न तैयार करने हो। तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है बच्चों कि आपको प्रश्न पाठ से संबंधित ही बनाना होगा। आप शब्द जब उत्तर आपको किताब से दिया गया है शब्द, तो आपको प्रश्न भी यहीं से बनाने होंगे। आप अपने मन से बाहर के शब्दों का उपयोग करके प्रश्न नहीं बना सकते हो। समझ में आया? तो ऐसे प्रश्न तैयार करने हैं हमें। तो जोहड़ शब्द दिया गया है जो हमारा उत्तर होना चाहिए, तो इसके ऊपर आपको प्रश्न तैयार करना है। तो क्या प्रश्न तैयार होगा इसके ऊपर जोहड़ में, कि लोग अपने पशुओं को तैरने के लिए कहाँ छोड़ देते हैं? तो कहाँ छोड़ देते हैं? जोहड़। जोहड़ यानी क्या है? एक छोटा कृत्रिम तालाब, छोटा तालाब जहाँ पे तालाब यानी जहाँ पे कम पानी होता है, ऐसा स्थान। उसी प्रकार से आपको और भी कई शब्द दिए जा सकते हैं, जैसे पानी है, मैदान है, दंडित करना है। अब साफ सुथरे, साफ सुथरे के ऊपर क्या प्रश्न बन सकता है कि हमें पानी और हवा को लेकर कैसे रहना है। तो कैसे रहना है हमें? साफ सुथरे रहना है। यहाँ हमें हमेशा साफ सुथरे रहकर पानी को निर्मल और हवा को शुद्ध बनाए रखना है। तो ऐसे शब्दों का प्रयोग करके आपको प्रश्न तैयार करने के लिए आ सकता है। तो बच्चों आपको ये तैयार करना है, एक अंक के लिए आता है। आपको इधर उधर कहीं से भी शब्दों का प्रयोग करके प्रश्न निर्माण नहीं करने हैं। पाठ से संबंधित पूछा है तो आप पाठ से संबंधित ही प्रश्न तैयार करोगे, ठीक है।
वृत्त में दिए शब्दों के लिंग तथा वचन के अनुसार वर्गीकरण कीजिए। वृत्त यानी गोला। इस गोले में लिंग और वचन शब्द दिए गए हैं, जिसे आपको यहाँ चार खंड दिए हैं, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, एक वचन, बहुवचन। इसमें आपको इसमें से शब्दों को चुनकर आपको इन खंडों में लिखना है, इन भागों में लिखना है। स्त्रीलिंग, नदी, फ़सल, सड़क, नाली। पुल्लिंग, पंखा, कूड़ा, गाँव, वृक्ष। एक वचन, बीमारी, आँख, आदत, मुकदमा। बहुवचन, शिकायतें, गवाहे, सदिया और कारखाने। बच्चों, लिंग, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग हिंदी में दो ही लिंग होते हैं, तीसरा लिंग नहीं होता है, नपुंसक लिंग नहीं होता है। तो जब हम लिंग की पहचान करते हैं तब उसे वाक्य के अंदर डालकर देखो। नदी बहती है, नदी बहता है नहीं कहते हम, बहती है। पंखा चलता है, पंखा चलती है नहीं कहते। तो इस प्रकार से जब हम उसे वाक्यों में प्रयोग करके देखते हैं तब हम उस शब्द का सही लिंग पहचान सकते हैं और आसानी होती है हमें लिंग पहचानने में। तो यह चीज़ आप हमेशा करके देखिए। जिस प्रकार से फसल, मैंने फसल लगाए, लगाया, लगाया नहीं कहते, मैंने फसल लगाई है। मैंने कूड़ा फेंका, मैंने कूड़ा फेंकी, ऐसा नहीं कहते हम। सड़क, गाँव, सड़क, नाली, गाँव, वृक्ष, तो इन शब्दों को आपको हमेशा प्रयोग करके देखिए। एक वचन बहुवचन जब होता है तब एक वचन से ए, एक वस्तु का एहसास होता है, बहुवचन से हमें अनेक वस्तुओं का। शिकायतें, शिकायत, शिकायतें, शिकायत एक होती है, शिकायतें अनेक होती है। तो इन बातों को ध्यान में रखकर आपको यह भी गृह कार्य करना है। उसके बाद शब्द युग्म बनाए, कूड़ा, कचरा और इधर उधर। मैंने आपको गृह कार्य के लिए दिया है यह, तो आपको करना है, पर मैं उत्तर बता दे रही हूँ आपको। गांव, शहर, गांव, गांव भी कहते हैं। हवा, पानी, सीधा, साधा, साफ, सुथरा, जाड़, झाड़, पोछ। तो इस प्रकार से यहाँ पे शब्द आपको लिखने हैं, ठीक है। तो अब हम आगे देखेंगे। बढ़ते हुए अभिव्यक्ति, सहमत अभिव्यक्ति, बढ़ते हुए प्रदूषण को रोकने के उपाय पर अपने विचार लिखिए। अब हम इसके अंतर्गत क्या-क्या पॉइंट्स लिख सकते हैं, मैं कुछ आपको डिस्कस करके बताती हूँ, आप इसके आधार पर और भी लिख सकते हैं कि आज के समय पे प्रदूषण सबसे बड़ी समस्या है और इस समस्या को हल करना हमारा कर्तव्य है, खत्म करना है, क्योंकि ये अत्यंत मुश्किल काम है, ये एक मनुष्य के बस का काम नहीं है।
इसके लिए हमें सकारात्मक सोच और निस्वार्थ भाव को अपनाकर आगे बढ़ना होगा। सबसे तो पहले हमें प्रदूषण को रोकने के लिए जो अंधाधुंध कटाई कर रहे हैं चारों तरफ, उसे रोकना होगा और अधिक से अधिक पेड़ लगाने होंगे। त्यौहार के अवसर पर जो वायु प्रदूषण होता है उसे रोकना होगा। पेट्रोल, डीजल, बिजली के अलावा हमें सौर ऊर्जा का उपयोग करना होगा, जिसके कारण से हवा में प्रदूषण फैलने से रोका जा सके। टीवी, लाउडस्पीकर, संगीत के साधनों को हमें धीमी गति से सुनना होगा, जितना आवश्यक हो उतना। उसका भी अधिक प्रयोग करने से रोकने से ध्वनि प्रदूषण को भी रोका जा सकता है। कारखानों से जो गंदा पानी निकल रहा है वह सीधे नले और नादी, नदी में न डालकर उसे सफाई करके उन्हें नाले में बहाने के लिए छोड़ना होगा, जिसके कारण से वहाँ पर भी गंदगी होने से रोकी जा सकती है। और रासायनिक और जैविक खाद को प्लास्टिक की जगह कागज और आदि का इस्तेमाल करके लोगों एवं बच्चों को पर्यावरण संरक्षण की शिक्षा हमें देकर प्रदूषण को फैलने से रोकना होगा। इस प्रकार से आप कुछ पॉइंट लिखकर और अधिक उसे अपने मन से बढ़ाकर लिख सकते हो। गृह कार्य, यहाँ इन शब्दों से बने मुहावरे तथा उनके अर्थ लिखकर स्वतंत्र वाक्य में प्रयोग कीजिए। अब कान से संबंधित आपको दो मुहावरे लिखना है, नाक और सिर। कान भरना, कान देना यानी ध्यान से सुनना, कान भरना यानी चुगली करना, नाक रखना, नाक काटना, नाक रखना यानी इज्जत रखना, नाक काटना यानी बेइज्जती करना, सिर उठाना विरोध करना, सिर झुकाना हार मानना। तो ऐसे आपको मैंने बता दिए हैं, आप इसके ऊपर आप उत्तर मुहावरा वाक्य में प्रयोग करके लिखना है। अब उपयोजित लेखन, अपने ग्राम, नगर, महानगर के संबंधित अधिकारी को बच्चों के खेलने के लिए बगिया बनवाने हेतु पत्र लिखिए। अब यहाँ पे यह औपचारिक पत्र है, नमूना दिया गया है, इसके पहले भी हमने किया है। आपको पत्र लेखन करना है और यह आपको गृह कार्य करके मुझे व्यक्तिगत रूप से ज़रूर भेजना है। ध्यान में आया बच्चों? ठीक है, तो इतना गृह कार्य कीजिए। आज की तासिका में हम इतना ही पढ़ेंगे।